दोस्तों, रामलला का जन्मोत्सव रामनवमी 17 अप्रैल को मनाया जाना है। इस दिन देश भर में भगवान राम के जन्मदिन का त्यौहार मनाया जाता है। अयोध्या में इस बार रामनवमी की अलग धूम है। यहाँ इसी साल जनवरी महीने में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की गई, भव्य Ram mandir का उद्घाटन किया गया। अब रामनवमी को और खास बनाने के लिए रामलला का Surya tilak किया जाएगा। दोस्तों, आपका फिर से एक बार हमारे चैनल पर स्वागत है। गर्भगृह तक सूर्य की किरणों को लाया जाएगा। यह हर रामनवमी के दिन किया जाएगा। इस दौरान तकरीबन चार से छह मिनट तक रामलला की मूर्ति के मस्तक पर Surya tilak किया जाएगा। यानी सूर्य की रोशनी रामलला पर इस तरह पड़ेगी मानो भगवान राम को Surya tilak लगाया गया हो। इसका समय और ऐसा करने की वैज्ञानिक विधि की जानकारी सामने आई है। हर साल कुछ मिनटों के लिए रामलला की मूर्ति पर Surya tilak किए जाने की तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा चुका है। रामनवमी हिंदू कैलेंडर के पहले महीने के नौवें दिन मनाई जाती है। आमतौर पर यह मार्च अप्रैल महीने में आती है, जो भगवान राम की जयंती का प्रतीक है। इस साल रामनवमी सत्रह अप्रैल को मनाई जानी है। ऐसी मान्यता है कि भगवान राम के बाल रूप के दर्शन के लिए सभी देवतागण धरती पर पधारे थे। इस बार रामनवमी को और खास बनाने के लिए वैज्ञानिकों ने रामलला की मूर्ति पर Surya tilak की खासी तैयारी की है। एक शीर्ष सरकारी संस्थान के वैज्ञानिकों ने एक खास तरह के शीशे और लेंस आधारित उपकरण डिजाइन किया है, जो हर रामनवमी पर दिन के समय सूर्य की किरणों को गर्भगृह में इस तरह प्रवेश कराएंगी जो रामलला की मूर्ति के मस्तक पर सुसज्जित हो। ऐसा लगे मानो Surya tilak किया गया हो। इसे आधिकारिक तौर पर Surya tilak प्रोजेक्ट नाम दिया गया है। Surya tilak प्रोजेक्ट के तहत हर साल रामनवमी पर दोपहर ठीक बाद भगवान रामलला की मूर्ति के मस्तक को सूर्य के प्रकाश से रोशन किया जाएगा। यह प्रक्रिया हालांकि कुछ ही मिनटों के लिए होगी, ऐसा बताया गया है। यह अवधि चार से छह मिनट तक हो सकती है। Surya Tilak project Indian Institute of Astrophysics Bangalore के सहयोग से किया जाएगा। इसमें लेंस और शीशे इस तरह डिजाइन किए गए हैं कि जब सूर्य की किरणें इन पर पड़ेंगी तो यह रामलला की मूर्ति पर दिव्य प्रकाश पैदा करेंगी। यह नज़ारा देखने लायक होगा। इस प्रोजेक्ट को आगामी सौ वर्षों तक के लिए डिजाइन किया गया है। तो दोस्तों, आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।